सो हेलो फ्रेंड्स, जय हिंद। बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Saxena CP classes में। दोस्तों आज जो है आप जानते हैं कि DELED 3RD SEM का जो सेकंड पेपर हुआ है समावेशी शिक्षा, कौन सा समावेशी शिक्षा के पेपर के SOLUTION को लेकर के मैं आप लोगों के सामने हाजिर हूं। तो लास्ट तक देखिएगा और आप लोगों से मेरा रिक्वेस्ट है कि मैंने एक वीडियो बनाई है पेपर आउट, उस वीडियो को जो मैथ का मैंने बनाया है उस वीडियो को दोस्तों आप लोगों से मेरा रिक्वेस्ट है, अपील है कि आप बिना देखे मत जाइएगा। हंड्रेड परसेंट आप मैं आप लोगों से बोल रहा हूँ उसमें से क्वेश्चंस फंसेगा फंसेगा फंसेगा। और इससे पहला जो आप लोगों का पेपर था उस पेपर का SOLUTION मैंने दे दिया है, तो आप सभी उस वीडियो को नहीं देखा है तो ज़रूर देख लीजिएगा। चलिए इसको हम लोग SOLUTION को आप लोग करवा देते हैं, पूरा क्वेश्चन कराएंगे, कोई भी छोड़ने वाले नहीं हैं आप लोगों को। दोस्तों पहला क्वेश्चन था कि समावेशी शिक्षा के अंतर्गत किस तरह के बच्चों को शिक्षा की हद में लाना होगा। क्या कह रहा है देखिए कि समावेशी शिक्षा के अंतर्गत किस तरह के बच्चों को, सड़कों पर पाए जाने वाले बच्चे, कार्यशील बच्चे, एच आई वी पॉजिटिव बच्चे, उपरोक्त सभी। तो इसमें से कौन सा हो जाएगा मेरे दोस्तों? तो इसमें से चारों प्रकार के, तीनों प्रकार के बच्चों को लाना पड़ेगा। तो ऑप्शन नंबर कौन सा हो जाएगा आपका? उपरोक्त सभी हो जाएगा। ठीक है, थोड़ा सा और बड़ा कर लेते हैं जिससे आप लोगों को अच्छे तरीके से दिखेगा। अगला आप लोगों का है कि पुनर्वास प्रशिक्षण एवं शोध राष्ट्रीय संस्थान कहाँ स्थित है? कौन सा? पुनर्वास प्रशिक्षण एवं शोध राष्ट्रीय संस्थान, तो ये कहाँ पर स्थित है मेरे दोस्तों? कहाँ पर है आपका? देखिए कि उड़ीसा में है। कहाँ पर है आपका? उड़ीसा में स्थित है। चलिए आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर हम लोग थर्ड पर आते हैं। देखिए क्वेश्चन नंबर थर्ड आपका क्या कह रहा है देखिए कि भारतीय पुनर्वास क्या है देखिए कि भारतीय पुनर्वास परिषद की स्थापना की गई। तो भारतीय पुनर्वास परिषद की स्थापना 1986 में की गई थी। कब? 1986 में की गई थी मेरे दोस्तों। ठीक है, चलिए आगे हम लोग बात करते हैं। देखिए अस्थि बाधिता के प्र-, के कारण हो सकते हैं जन्मजात, दुर्घटना, बीमारी, उपर्युक्त सभी। तो दोस्तों अस्थि बाधिता क्या हो सकता है? देखिए कि जन्मजात भी हो सकता है, किसी दुर्घटना में भी किसी की क्या होती है, अस्थि बाधित हो सकती है। तो ऑप्शन नंबर कौन सा चला जाएगा? उपरोक्त सभी चला जाएगा। चौथे का कौन सा हो जाएगा आपका? चौथा हो जाएगा। चलिए दोस्तों चार क्वेश्चन हमने किया। अगला जो आपका है देखिए यहाँ पर दृष्टिहीन बालक ज्ञान प्राप्त करते हैं। ध्यान रखिएगा कि दृष्टिहीन मतलब दृष्टि मतलब जिनकी नज़र न हो, तो दृष्टिहीन बालक किस प्रकार से ज्ञान प्राप्त करते हैं? देखिए स्पर्श द्वारा भी ज्ञान प्राप्त करते हैं। स्पर्श द्वारा उनको देखिए एक लिपि होती है ब्रेल लिपि, जिसको लुइस ब्रेल ने चार जनवरी को किया था, तो आप उन्होंने दिया था तो उसको जैसे कि वो बहुत ही उभरा उभरा रहता है, तो स्पर्श द्वारा और श्रवण द्वारा दोनों, जैसे कि श्रवण द्वारा आप क्या प्राप्त करते हैं, जैसे देखिए रेडियो सुनेंगे तो आप सुनकर के भी तो बहुत कुछ ज्ञान प्राप्त कर सकते हैं, समाचार की चीज़ों की कुछ जानकारी आप लोग लेंगे तो क्या होगा, वन एवं दो दोनों, तो क्या हो जाएगा आपका, देखिए थर्ड ऑप्शन हो जाएगा, वन एवं दो दोनों तरीके से आप ज्ञान बच्चा प्राप्त कर सकता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। आपका आगे आ जाता है मेरे दोस्तों क्वेश्चन नंबर जो आप लोगों का छः है। क्वेश्चन नंबर छः है, देखिए कि वंचित होना बाल्य जीवन की उद्दीपक दशाओं की न्यूनता है, यह परिभाषा दिया था। क्या देखिए कि वंचित होना बाल्य जीवन की उद्दीपक दशाओं की न्यूनता है, यह परिभाषा दिया गया है। तो यह जो परिभाषा आप लोगों का दिया गया था किसके द्वारा दिया गया था मेरे दोस्तों, गार्डन के, किसके द्वारा, गार्डन के द्वारा दिया गया था। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला जो क्वेश्चन आपका आ जाता है क्वेश्चन नंबर सात कि दृष्टि बाधिता का मुख्य कारण है वातावरण, वंशानुक्रम, दोनों। तो ध्यान रखिएगा दृष्टि बाधिता का मुख्य कारण एक वंशानुक्रम भी हो सकता है और वातावरण भी हो सकता है। तो वातावरण कैसे हो सकता है, आप बहुत से लोगों को देखे होंगे कि वातावरण में ही पहले देखते हैं, बाद में उनकी जो आंखें होती है खराब हो जाती हैं, तो वो वातावरण के कारण ही होता है। तो कौन सा हो जाएगा, दोनों, एक एवं दो आपका दोनों हो जाएगा मेरे दोस्तों। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला जो क्वेश्चन है आपका देखिए कि psycho galvanic skin resistance audiometer का प्रयोग करते हैं। तो देखिए साइको गैल्वनिक स्किन रेजिस्टेंस, तो ये किस में किया जाता है, देखिए कि श्रवण बाधिता में। किसमें, श्रवण बाधिता में करते हैं, अस्थि बाधिता में, दृष्टि बाधिता में, उपरोक्त सभी में। तो ध्यान रखिएगा इसका जो प्रयोग होता है आपका देखिए कि श्रवण बाधिता में भी किया जाता है। किसमें, श्रवण बाधित पर किया जाता है। ठीक है, आप लोगों ने इसका क्या आंसर लगाया है जरूर बताइएगा। ठीक है, अगला है देखिए कि टर्मन के अनुसार प्रतिभाशाली बालक की बुद्धि लब्धि होती है। तो देखिए प्रतिभाशाली बालक कितना होता है, जिनकी बुद्धि लब्धि कितना होता है, 140 से प्लस हो, क्या हो, 140 से प्लस हो तो उसे प्रतिभाशाली बालक कहते हैं। तो कौन सा हो जाएगा, ऑप्शन नंबर थर्ड हो जाएगा, 140 से अधिक। चलिए दोस्तों अगले क्वेश्चन पे आते हैं, जो आपका दसवां क्वेश्चन है कि अल्फ्रेड विने ने बुद्धि परीक्षण बनाया। क्या देखिए अल्फ्रेड विने ने जो बुद्धि परीक्षण है वो कब बनाया था, तो नाइन उन्नीस सौ पाँच में। कब, नाइनटीन फाइव में। ठीक है, तो 1905 में बनाया था। चलिए दोस्तों अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। देखिए अगला क्वेश्चन है जो आपका क्वेश्चन नंबर जो है आपका ग्यारह, कि किसी बालक के अपराधी बनने के कारण है वातावरणीय कारण, वंशानुक्रम, एक एवं दो दोनों। तो ध्यान रखिए कि अगर बालक अपराधी बनने का उसका वातावरण भी हो सकता है, भाई वातावरण में अच्छे लोग ना रहते हों तो वो अपराधी बन सकता है, और वंशानुक्रम भी होता है, भाई मम्मी पापा चोर हैं तो लड़का चोर भी हो जाता है। तो कौन सा हो जाएगा, ऑप्शन नंबर आपका थर्ड हो जाएगा, एक एवं दो दोनों पे चला जाएगा। चलिए आगा अगला है देखिए क्वेश्चन आपका कि समावेशी बालक समूह बनाते हैं। तो समावेशी जो बालक होते हैं वो कैसा समूह बनाते हैं? देखिए विषमांगी समूह बनाते हैं। कैसा बनाते हैं? विषमांगी समूह बनाते हैं। आगे देखिए क्वेश्चन नंबर जो थर्टीन आपका आ ही गया, देखिए कि लुइस ब्रेल, लुई ब्रेल का जन्म कब हुआ था? तो ध्यान रखिए कि लुई ब्रेल ने कि, किसका मैंने बताया था, अभी आपको बताया कि ब्रेल लिपि का निर्माण किया था, जिससे क्या होता था कि श्रवण सॉरी दृष्टिबाधित जो बालक होते थे उनको पढ़ने के लिए हेल्प करता था। तो इनका जो जन्म था कितना मेरे दोस्तों, इनका जो जन्म था देखिए तो 1809 ईस्वी में हुआ था। कब हुआ था? 1809 ईस्वी में। और कब हुआ था देखिए अगर मैं बताऊं तो 4 जनवरी, कब हुआ था? 4 जनवरी 1809 को हुआ था। ठीक है, समझ में आप लोगों को आ गया होगा। पहला जब आपका जो मनाते हैं देखिए लुइस ब्रेल दिवस, तो मैंने आप लोगों को इसमें सेमिनार में बताया था कि लुलिया को इसका कहाँ हुआ था? रोड पर। कहाँ पर हुआ था? रोड पर, आर ओ ए डी। तो इसमें से ये कट जाता था, ये कट जाता था, आर का कोड चार, डी का कोड एक, तो चार और एक का मतलब पहला महीना था चार जनवरी। तो वो मैंने बताया था, तो ये बहुत अच्छी तरीके से आप लोगों को याद होगा। अगला है देखिए आपका कि ब्रेल लिपि पर कितने बिंदु होते हैं। तो ध्यान रखिएगा ब्रेल जो लिपि होती है उस पर कितने बिंदु होते हैं आपके? छः बिंदु होते हैं। कितने होते हैं मेरे दोस्तों? छः बिंदु होते हैं। आगे आपका आ जाता है देखिए कि दृष्टि बाधितों के लिए राष्ट्रीय शिक्षा संस्थान स्थित है। किसके लिए? दृष्टि बाधितों के लिए। तो राष्ट्रीय जो शिक्षा संस्थान है कहाँ पर है? देहरादून में है। कहाँ पर है मेरे दोस्तों? देहरादून में स्थित है। चलिए अब आगे बढ़ते हैं और आप लोगों का कौन सा आ जाता है अब देखिए अति लघु उत्तरीय प्रश्न। ठीक है, जैसे कि आपके सामने देखिए पहला क्वेश्चन है देखिए कि बाल अपराधी बालकों के उपचार की विधि बताइए। कैसा? अगर लड़का जैसे बाल अपराधी है तो उसके आ, उपचार की विधि क्या है? देखिए कि सबसे पहला देखिए कि उसको कहते हैं कि स्वस्थ मनोरंजन के साधन उपलब्ध कराए जाने चाहिए। अश्लील साहित्य एवं दोषपूर्ण चलचित्रों पर रोक लगा ली लगाई जाए और बिगड़े हुए जो बालक हैं, बच्चे हैं, उनको सुधारने में माता पिता की मदद करने हो बाल सलाहकार केंद्र गठित किए जाएं भाई बच्चों को सलाह देने के लिए। तो इस तरीके से उसको कम किया जा सकता है। ये अपने तरीके से आप बहुत बहुत अच्छे तरीके से लिख सकते हैं। अब आगे देखिए कह रहा है देखिए मंद बुद्धि बालकों के पहचान बताइए। पहला तो भैया सीधे बात बोल देंगे कि देखिए मंद बुद्धि बालक क्या होता है, जिसकी जो आईक्यू होती है अस्सी और पचा कितना अस्सी और पचासी से क्या होती है, कम होती है, कम होती है, उसको मंद बुद्धि बालक बोलते हैं। ठीक है, और मंदबुद्धि बालक की एक और पहचान होती है कि ये पढ़ने लिखने व समायोजन करने में मतलब कि कठिनाई होती है इनको, पढ़ने लिखने में और समायोजन करने में क्या होती है, कठिनाई होती है, और इनके अंदर आत्मविश्वास की भी कमी हो सकती है। तो ये तो अपने हिसाब से अपने भाषा में लिखना था। अब आगे पूछ रहा है अपवंचन क्या है, तो अपवंचन क्या होता है, देखिए अगर मैं बोलूँ तो अपवंचन क्या होता है, देखिए किसी क्षेत्र को ही समाज की मुख्यधारा से वंचित कर रखा जाए। जैसे कोई क्षेत्र है भाई, क्षेत्र के आधार पर अगर मैं बोलूँ अपवंचन क्या है, तो किसी क्षेत्र को ही समाज की मुख्य धारा से, किससे, समाज की, समाज की किस मुख्य धारा से, मुख्य धारा से क्या कर दिया जाए, वंचित रखा जाए जाता है, तो उस क्षेत्र के आधार पर वो क्या कहता है, अपवंचन कहलाता है। आगे है आपका देखिए कि वाणीबाधित, क्या देखिए वाणीबाधित वाकदोष बच्चों के लक्षण बताइए। तो अब वाणीबाधित वाकदोष बच्चों का लक्षण एक तो मनोवैज्ञानिक कारण हो सकता है, मानसिक आघात के कारण हो सकता है, सुनने की क्षमता के ह्रास के कारण हो सकता है, कई कारण वो अपने तरीके से आप वाणीबाधित बच्चों के जो लक्षण आपका कुछ भी इसके बारे में आप अपने बना करके आप लिख सकते थे, इसमें कुछ है नहीं। आगे है देखिए प्रतिभाशाली बच्चों की दो विशेषताएं लिखिए। तो भैया प्रतिभाशाली होगा तो एक सौ चालीस प्लस उसकी जो आईक्यू होगी एक सौ चालीस प्लस होगी, पहला तो यही हो गया। और आप लिख सकते हैं देखिए कि उसका व्यवहार बहुत अच्छा होगा। साधारण बच्चों की देखिए एक खासियत और होती है प्रतिभाशाली बच्चों की कि वे क्या करते हैं देखिए कि सामान्य बच्चों की अपेक्षा जल्दी वो मतलब बैठना सीख जाते हैं, खड़े होना सीख जाते हैं, उनके दांत भी बहुत पहले निकल जाते हैं सामान्य बच्चों की अपेक्षा। तो ये सभी हो सकता है। आगे कह रहा देखिए मनोविज्ञानशाला कब और कहाँ स्थापित है, तो ध्यान रखिए मेरे दोस्तों, देखिए इसमें आप लोगों को देखिए कि बहुत से लोग इसमें गलत करके आए होंगे, बहुत से लोग आपके देखिए सिर्फ इसमें पूछा है मनोविज्ञानशाला, तो बहुत लोग आपको लगा करके आए होंगे देखिए इलाहाबाद, यूपी के इलाहाबाद, जिसकी जो देखिए मनोविज्ञानशाला कब और कहाँ स्थापित है, तो कब देखिए अगर यूपी की विज्ञानशाला को हम बोलें तो उन्नीस सौ सैंतालीस में, कब उन्नीस सौ सैंतालीस में, और कहाँ पर देखिए कि उत्तर प्रदेश के इलाहाबाद में हुई थी। कहाँ पर? इलाहाबाद में किया था। और इसको स्थापित जो आ, स्थापित करने वाले का जो नाम था आचार्य नरेंद्र देव, इन कौन था? आचार्य नरेंद्र देव था। लेकिन यहाँ सिर्फ पूछा है मनोविज्ञानशाला कब और कहाँ स्थापित की गई, भाई वो पूछ रहा है सिर्फ भारत की बात। तो ध्यान रखिएगा सबसे पहली जो मनोविज्ञानशाला थी, सबसे पहली जो आपकी मनोविज्ञानशाला थी वो कोलकाता विश्वविद्यालय में हुई थी। कहाँ पर? कोलकाता विश्वविद्यालय में। कहाँ पर? कोलकाता विश्वविद्यालय में हुई थी। तो ये सिर्फ आपसे पूछा था मनोविज्ञानशाला कब और कहाँ स्थापित हुई, तो हम बताएंगे कोलकाता विश्वविद्यालय में हुई थी। और कब? उन्नीस सौ सोलह में। कब? उन्नीस सौ सोलह में हुई थी। कब? उन्नीस सौ सोलह में। और इसको स्थापित कर किसने किया था? देखिए तो नरेंद्रनाथ सेन गुप्ता। कौन? नरेंद्रनाथ, नरेंद्रनाथ सेन गुप्ता, इन्होंने इसको क्या किया था, स्थापित किया था। अगला है देखिए श्रवण विकलांगता के प्रकार बताइए। तो श्रवण विकलांगता का प्रकार क्या हो सकता है? देखिए एक वंशानुक्रम हो जा सकता है, उपार्जित श्रवण दोष होता है। उस उपार्जित श्रवण दोष का मतलब होता है कि जन्म के बाद किसी प्रकार की चोट के कारण वो क्या हो जाता है, सुनना बंद कर देता है, तो उस वो हो सकता है। देखिए आगे देखिए पूछा कि निर्देशन क्या होता है। देखिए तो निर्देशन का मतलब होता है देखिए निर्देश देना, तो वह होगा देखिए निर्देशन क्या होता है, व्यक्तिगत, शैक्षिक, मनोवैज्ञानिक, सामाजिक, स्वास्थ्य संबंधी तथा व्यावसायिक शिक्षा संबंधित अनेक आयामों से क्या होता है, संबंधित होता है, तो वो निर्देशन होता है। देखिए टेलर फ्रेम का उपयोग किस तरह के बालकों हेतु किया जाता है? देखिए टेलर फ्रेम क्या होता है, एक प्रकार की डिवाइस होती है। क्या होती है? एक प्रकार की डिवाइस होती है। और अब जैसे कि देखिए कि बच्चे क्या होता है, जैसे लुई जो ब्रेल लिपि में क्या करते हैं, स्पर्श करके क्या करते हैं, वो सीखते हैं। तो जैसे अगर मान लीजिए सिंपल साधारण जो बच्चे हैं, देखिए साधारण जो बच्चे हैं अगर पेन से लिखेंगे और पेन से अपन मान लीजिए लिख करके गणित सॉल्व करेंगे, तो जो बाधित बच्चे होंगे, जैसे कि दृष्टिबाधित बच्चे होंगे, तो इस प्रकार के जो बच्चे होते हैं देखिए, तो वो क्या करते हैं, टेलर फ्रेम जो डिवाइस का प्रयोग करके क्या करते हैं देखिए, उपयोग करके गणित के क्वेश्चनों को सॉल्व करते हैं। अब आगे दिया था हकलाने के दो कारण बताइए, तो हकलाने के आप दो कारणों को अपने हिसाब से लिख सकते हैं, कोई बड़ा चीज़ नहीं है। अगला था देखिए समावेशी शिक्षा की दो विशेषताएं बताइए। तो समावेशी शिक्षा की विशेषता ये होती है कि छात्रों के अंदर आत्मविश्वास की जो भावना होती है उसका उदय किया जाता है, पहला चीज़। और जो बच्चे होते हैं उनके उन, मतलब कि उनको खुद पर दिव्यांगता पर दया जैसे भाव नहीं रहते। मतलब कि समावेशी शिक्षा में यही तो होता है कि जो दिव्यांग बच्चे हैं, कुछ है ऐसे बच्चे हैं जिनको मतलब जो दिव्यांग है तो उनको दिव्यांगता जैसी चीज़ों का क्या होता है आपको वो भाव नहीं रहता है। और यह जो विशिष्ट बालकों को आत्मनिर्भर बनाकर उनको समाज की मुख्यधारा से जोड़ता है, समाज सेवी के अंतर्गत ही इन विशिष्ट जो बालक होते हैं उनको क्या करता है, आत्मनिर्भर बनाकर उनके समाज की कौन सी मुख्य धारा से, समाज की मुख्य धारा से जोड़ा जाता है। ठीक है, आगे देखिए श्रवण विकृति से क्या समझते हैं, तो श्रवण विकृति के बारे में आप लोग अपने तरीके से आप लिख सकते हैं। अगला है देखिए कि निर्देशन आ, क्या है आपका, देखिए निर्देशन के दो प्रमुख उद्देश्य लिखिए। तो निर्देशन के आप दो प्रमुख उद्देश्य आप बोल सकते हैं। देखिए कि निर्देशन जो होता है कि के जो दो प्रमुख जो उद्देश्य ये है देखिए कि इसके आधार पर व्यक्ति को इस प्रकार सहायता प्रदान की जाती है, मतलब कि वह ये इस प्रकार से कर सकते हैं खुद की समस्या समाधान है तो स्वयं निर्णय ले सके। निर्देशन का दो प्रमुख उद्देश्य अगर आप कहें तो वो खुद से क्या कर सकता है, देखिए कि निर्देशन का मतलब वो बोल सकते हैं कि खुद से निर्णय ले सकता है किसी भी चीज़ के लिए, और व्यक्ति एवं सामाजिक प्रगति से संबंधित समस्याओं के समाधान के योग्य वह होता है। आगे आपका जाता है देखिए कि वाक दोष क्या है।
तो आप जानते ही हैं कि वाक दोष क्या होता है। देखिए वाक दोष के प्रकार, मतलब कि बोलने का जो प्रकार है, दोष है, उसके बारे में आप लोगों को अपने तरीके से लिख दे सकते हैं बना बना करके, कोई इसमें था नहीं। अगला था देखिए बुद्धिलब्धि का सूत्र। तो बुद्धिलब्धि का जो आप लोगों का सूत्र होता है देखिए वो होता है एम ए, आपका मानसिक आयु बटा के वास्तविक आयु, करेंट एज, ठीक है। और इसके बाद क्या होता है, गुणते सौ होता है। क्या होता है देखिए, मानसिक आयु बटा के वास्तविक आयु, मेंटल एज बटा के करेंट एज, इन गुणते सौ, ये आपका क्या होता है, बुद्धिलब्धि का सूत्र होता है। तो इस तरीके से आपका क्वेश्चन था। देखिए इसके बाद लघु उत्तरीय प्रश्न था, अपने तरीके से आप लिख सकते हैं। देखिए कि लेखन अयोग्यता से आप क्या समझते हैं, मंदबुद्धि बालकों का अर्थ एवं परिभाषा बताइए, अपने तरीका से बढ़िया से पेपर दे सकते हैं। जड़ मूढ़ को परिभाषित कीजिए और यह बालक को किस प्रकार से भिन्न है, परामर्श से क्या समझते हैं, परिभाषा कीजिए। विशिष्ट बालकों की पहचान करने में बुद्धि परीक्षणों का विशेष उपयोग है, स्पष्ट कीजिए। और आप लोगों का क्या था देखिए, बुद्धि परीक्षण कितने प्रकार का होता है उसके बारे में लिखना था। अपराधी बालकों के उपचार की विधियाँ कौन कौन से हैं, प्रकाश डालिए। भारतीय पुनर्वास के परिषद के कार्य बताइए। शारीरिक अक्षमता या विकलांगता को प्रसारित करिए, परामर्श के प्रकार लिखे। तो इस प्रकार का क्वेश्चन था, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन था, मतलब बोल सकते हैं कि बहुत ही अच्छा करके आप लोग आए होंगे, मुझे उम्मीद है, पूरा विश्वास है मेरे दोस्तों। तो नए होइएगा तो ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। यदि आपने सेकंड जो मेरा चैनल है सीपी क्लासेस सोनभद्रा, उसे भी अगर सब्सक्राइब नहीं किया होगा तो उसे ज़रूर प्यार दीजिएगा, उसे सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और टेलीग्राम नहीं ज्वाइन किया है तो उसे भी ज़रूर ज्वाइन कर लीजिएगा मेरे दोस्तों। और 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 एक काम ज़रूर करिएगा, जो मैंने मैथ का बताया है पेपर आउट, उस पेपर को बिना देखे परीक्षा में मत बैठिएगा। ये आप लोगों से मेरा एकदम पूरा रिक्वेस्ट है मेरे दोस्तों, क्योंकि आप लोगों को उससे बहुत ज़्यादा लाभ मिलने वाला है। तो चलिए इस वीडियो की हम समाप्ति करते हैं, उम्मीद है पसंद आया होगा। धन्यवाद।